हेलो एवरीवन, आज जो मीठा बनाने जा रहे हैं वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं और ये बनाना भी बहुत ही आसान है। तो इसीलिए मैंने सबसे पहले लिया है मैदा। इधर मैदा मैंने दो कप करीब लिया है। अब इसमें ऐड कर रही हूँ मैं नमक। अब इसमें नमक ऐड कर देती हूँ। एकदम थोड़ा सा नमक ऐड करना है, बहुत ज़्यादा नमक का इस्तेमाल नहीं करना है। इसके बाद इसमें ऐड कर रही हूँ सोडा। जो खाने वाला सोडा होता है ना, जिसे मीठा सोडा बोला जाता है, बस वही। इधर मैंने एकदम छोटा चम्मच का दो चम्मच ऐड किया है, मतलब वन फोर्थ चम्मच ऐड करना है मीठा सोडा। अब अच्छे से मिक्स करना है। इसके बाद इसमें ऐड करना है घी। घी हल्का सा मेल्ट कर लिया था मैंने। फोर टेबलस्पून भर भर के मैंने घी ऐड किया है। घी इसमें थोड़ा ज़्यादा ही यूज़ होता है। घी के बदले में आप जो रिफाइंड ऑयल है उसे भी ऐड कर सकते हैं, पर घी से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। ये बहुत ही अच्छे से इसे मिक्स करना है कि मैदा ऐसे बाइंडिंग फॉर्म में आ जाए। तो देखिए मैदा बहुत अच्छे से बाइंडिंग हो रहा है। अब इसमें ऐड कर देती हूँ दो चम्मच भर के दही। दही बिल्कुल स्किप नहीं करना है। दही से ये बहुत ज़्यादा अच्छे बनते हैं। सोडा और दही का जो रिएक्शन है ना, इसी से ही ये balushahi एकदम परफेक्ट बनते हैं। क्या आपने कभी balushahi बनाए हैं? अगर बनाए हैं तो आपको पता ही होगा कि इसमें दही ज़रूर से ज़रूर पड़ते हैं। अब हल्का सा पानी मैंने ऐड किया है। ऐड करके इसे गूँथना है। मतलब जैसे नॉर्मल आटा और मैदा हम लोग गूँथते हैं ना, बिल्कुल वैसे नहीं गूँथना है। ऐसे ही तोड़ तोड़ के इसे गूँथना है। बहुत ज़्यादा अच्छे से इसे गूँथेंगे ना तो इसके अंदर जो लेयर्स है वो नहीं बन पाएंगे। तो देखिए एकदम परफेक्ट डो बन के रेडी है। इसे मैंने बहुत प्रेशर दे के नहीं बनाया है। अब इसे रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे, वो भी 20 मिनट तक। इसके बाद चलते हैं दूसरा प्रोसेस में। तो अब मैंने गैस के ऊपर चढ़ाया है एक बर्तन। इसमें हम बनाएंगे चाशनी। चाशनी के लिए मैंने इधर चीनी ले लिया है और इसके साथ ही मैंने लिया है एक कटोरी। आप चाहे तो कप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर घर का कटोरी से भी आप मेजर कर सकते हैं। जितना चीनी है उससे कम पानी लेना है। जैसे इधर दो कप करीब मैंने चीनी लिया है तो उसी हिसाब से मुझे डेढ़ कप पानी लेना है। तो दो कटोरी मैंने चीनी लिया, इसके साथ डेढ़ कटोरी पानी लेना है। देखिए तो इससे जो चाशनी है ना वो एक तार के बहुत जल्दी बन के रेडी हो जाएंगे। आप अगर ज़्यादा पानी मिलाएंगे ना तो टाइम ज़्यादा लगेगा, तो इसीलिए मैंने थोड़ा कम पानी का ही इस्तेमाल किया है।
गैस का फ्लेम रखना है बिल्कुल मीडियम। अब इसमें फ्लेवर के लिए मैंने इलायची ऐड किया है, वो भी तोड़ तोड़ के। आप चाहे तो केसर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर मेरे पास केसर अभी अवेलेबल नहीं है तो इसीलिए मैंने इलायची ऐड किया है। तो देखिए अभी से ही एक तार जैसे बनने लगे हैं, तो और ज़्यादा इसे पकाना नहीं है, बस पाँच से छः मिनट के अंदर ही ये पक के रेडी हो जाते हैं। मतलब एकदम परफेक्ट चाश, चाशनी बन के रेडी हो जाते हैं। देखिए देखिए सामने से आप देखने से समझ जाएंगे चाशनी एकदम परफेक्ट है। अब इसे साइड करके रख देते हैं। आप चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो देखिए मैंने इधर गैस को लो फ्लेम करके कढ़ाई चढ़ा दिया है। अब इसके अंदर तेल भी डाल के मैं उस साइड मैदा जो रेस्ट करने के लिए छोड़ा था उसके तरफ चलते हैं। तो चलिए देखिए मैदा बहुत ही अच्छे से सेट हो चुका है, एकदम परफेक्ट। अब इसमें balushahi का शेप बना लेती हूँ। तो लोई तोड़ना है इसमें से, हल्का सा हाथों के मदद से ऐसे गूँथ लेना है। तो बहुत ज़्यादा चिकना मैंने नहीं बनाया, हल्का हल्का अंदर देखिए आपको देखने से समझ में आएगा कि लेयर्स लेयर्स है। इससे balushahi जो है वो एकदम परफेक्ट परफेक्ट बन के रेडी होते हैं। तो देखिए छोटा छोटा लोई मैंने तोड़ा है, जैसे पूरी का लोई होता है ना, बिल्कुल वैसे पूरी जैसे लोई तोड़ना है बिल्कुल, और उंगली के मदद से ऐसे एक होल बना देना है। इससे क्या होगा ना, balushahi अंदर तक कच्चे नहीं रहेंगे और देखने में भी खूबसूरत लगेंगे। तो इसीलिए balushahi में हमेशा बीच में एक होल किया जाता है। अब चलिए इसे एक एक करके सजा लेते हैं। तो देखिए एकदम परफेक्ट सारा balushahi का शेप बना के मैंने रेडी कर लिया है। अब चलते हैं फ्राइंग वाला प्रोसेस में। तो ऑयल मैंने इधर ऐड किया है, आप चाहे तो घी से भी फ्राई कर सकते हैं। मैंने इधर रिफाइंड ऑयल से फ्राई करूँगी और फ्लेम को रखना है एकदम लो और लगभग ठंडा ऑयल में ही, मतलब बहुत ज़्यादा गर्म ऑयल में इसे छोड़ना नहीं है, एकदम ऑयल मीडियम हीट रहेगा तभी इसे छोड़ना है। और धीरे धीरे इसे फ्राई करना है, बहुत ही सावधानी से इसे अलट पलटना है, नहीं तो ये नरम होते हैं पहले टूट जाएंगे, हड़बड़ी से ये टूट जाएंगे। और जैसे जैसे ये फ्राई होता जाएगा ना, देखिएगा इसका साइज़ जो है ये डबल होता जाएगा। हम जैसे छोड़े थे अभी देखिए साइज़ डबल हो गया है और जो ऑयल में वो तैरने भी लगेंगे। तो देखिए तैर भी रहा है, तो आप समझ लीजिएगा कि आपका जो डो है ना वो एकदम परफेक्ट बने हैं। मीठा सोडा के बदले में आप बेकिंग सोडा का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं कीजिएगा। इससे क्या होगा ना, ये बहुत ज़्यादा फूल के फिर बिखर जाता है और फट जाता है, पूरा ऑयल भी बर्बाद हो जाएगा और balushahi भी बर्बाद हो जाएगा। तो इसीलिए हमेशा मीठा सोडा ही ऐड कीजिए और बेकिंग पाउडर बिल्कुल ऐड मत कीजिए। तो देखिए हल्का गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है। अब इसे कढ़ाई से धीरे धीरे निकाल लेना है। तो निकालने के लिए हम इधर क्या ही किए हैं ना, चम्मच का इस्तेमाल किए हैं कि ये टूट ना जाए।
और निकालने के बाद तुरंत इसे चाशनी में डालना है। चाशनी बस हल्का गर्म होना चाहिए, बहुत ज़्यादा नहीं। हल्का गर्म चाशनी में इसे ऐड करने से ही अंदर तक रस मतलब एब्जॉर्ब ये कर लेते हैं और इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। बहुत ज़्यादा मतलब एक तार से ज़्यादा घना नहीं करना है, दो तार नहीं कीजिएगा तब क्या होगा ना, ये जो चाशनी है बाद में एकदम चीनी का फॉर्म में आ जाएगा। तो इसीलिए हल्का सा एक तार बनेगा तभी चाशनी एकदम परफेक्ट रेडी हो जाते हैं और गैस का फ्लेम बंद कर देना है। इत, इतना दूर आपको ध्यान रखना है। तो देखिए चाशनी में मैं दो मिनट तक ही छोड़ा था, इससे ज़्यादा छोड़ना नहीं है। अब इसे निकाल लेना है, मतलब दूसरा बैच फ्राई करते करते इसे निकाल लेना है। तो ऐसे सेम प्रोसेस में मैं सारे balushahi को रेडी कर लेती हूँ। तो देखिए कितना परफेक्ट बना है, एकदम रसीला, देख के ही लग रहा है एकदम जूसी बने हैं। तो देखिए मैंने देख के आप समझ गए होंगे कि ये बनाना कितना आसान है। बस आपको सोचना है कि मैं बनाऊंगी, बस झटपट बन के रेडी हो जाएगा, इसमें कुछ भी मेहनत नहीं है। तो देखिए कितना प्यारा लग रहा है। तो मैं आपको ये तोड़ के भी दिखाऊंगी कि इसका अंदर का टेक्सचर कैसा है। तो अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, अगर नहीं अच्छा लगे तो भी एक लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा। तो आप देख के समझ ही गए होंगे कितना सॉफ्ट और एकदम जूसी बने हैं। आज के लिए बस इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक मेरे साथ रहिए। Bye bye.